नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल में आप लोग का स्वागत है। दोस्तों, जैसे कि आज इस वीडियो में आप देख रहे हैं, यह बड़ी दूधी घास है। जैसे कि मैंने पिछले वीडियो में आपको बताए थे लाल दूधी के फ़ायदे के बारे में, और वह जो दूधी घास होता है वो छोटे-छोटे पत्ते होते हैं और उसमें लाल लाल पत्तियाँ होती हैं। तो दोस्तों, आज जो दूधी के बारे में बात करेंगे, ये बड़ी दूधी है। दोस्तों, ऐसे औषधि गुण के मामले में छोटी दूधी ज़्यादा कारगर है, लेकिन दोस्तों इसमें भी कम नहीं है, इस इसमें भी बहुत ज़्यादा औषधि गुण पाए जाते हैं और दोनों का आप प्रयोग कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों, अभी बरसात का मौसम है, तो दोस्तों अभी बरसात में क्या होता है ना, पेड़ पौधे बहुत ही अपने आप को विकसित करता है और फलता फूलता है। तो दोस्तों अभी आप जो देख रहे हैं बड़ी दूधी है, आप इस पौधे को अच्छी तरह से देख लीजिए और पहचान लीजिए। और बरसात के मौसम में दोस्तों यह बहुत भारी मात्रा में आपको हर जगह मिल जाएगा, खेत खलिहान बगीचे रोड के किनारे हर जगह ये पड़ा हुआ मिलता है और ये अपने आप उगने वाला पौधा है। दोस्तों इसकी तो पहचान आप लोग जानते ही होंगे, नहीं जानते तो मैं बता दूं, इसका कहीं से तोड़ेंगे तो इससे दूध निकलता है, इसके नाम से जाना जाता है। दोस्तों आप क्या करें, जैसे कि अभी मौसम है बारिश का, तो आपको अगर कहीं दूधी घास मिल जाए तो आप इसको ले आइए और पंचांग के साथ, मतलब जड़ के साथ उखाड़ करके और अच्छी तरह से धुल करके आप इसका पाउडर बना लें, सुखा करके आप पाउडर बना लें और इसी किसी भी कंटेनर में इसको रख लें, ताकि आपको कभी भी कोई प्रॉब-, ऐसा प्रॉब्लम हो तो आप इसका प्रयोग कर सकें। तो दोस्तों इसके बहुत सारे औषधि गुण इसमें विद्वान होते हैं जो हमारे शरीर के लिए, हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत ही फ़ायदे होते हैं। दोस्तों आपने एलोपैथिक दवाई खाए होंगे, बहुत सारे होंगे, छोटे मोटे इन्फेक्शन भी हो जाता है तो लोग एलोपैथिक दवाई खाते हैं। लेकिन दोस्तों आप एलोपैथी के जितने फ़ायदे होते हैं उससे ज़्यादा दोस्तों नुकसान होते हैं, हमारे किडनी लीवर पे या कुछ ना कुछ नुकसान करते हैं। तो दोस्तों आज हम आयुर्वेद के बारे में ही बात करेंगे। दोस्तों आप ये पौधे को देख ही रहे हैं, आप इसका ले आइए और इसका प्रयोग करिए। इसमें बिल्कुल नेचुरल है दोस्तों, इसमें कोई आपको नुकसान नहीं होगा। तो दोस्तों जहाँ तक होगा फ़ायदा ही होगा और बिल्कुल नेचुरल है। तो दोस्तों चलिए इसके फ़ायदे के बारे में बात कर लेते हैं। इस वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखिएगा। इस वीडियो को दे देखने के बाद थोड़ा सा भी अच्छा लगे दोस्तों तो आप एक लाइक कर दीजिएगा। लाइक करने से मेरा मोटिवेशन आप होता है, जिसकी वजह से आपके लिए हम वीडियो ऐसे ही लाते रहते हैं। चलिए दोस्तों इसके बारे में हम विस्तार से जान लेते हैं, कौन-कौन सी बीमारी में इसका प्रयोग करना चाहिए, किस मात्रा में करना चाहिए और कैसे करना चाहिए। इतना ही नहीं दोस्तों, बड़े-बड़े आयुर्वेद संस्थान भी इसका प्रयोग करते हैं। बहुत सारे ऐसे दवाई बनाए जाते हैं आयुर्वेद में जिसका कि प्रयोग हम लोग करते हैं, लेकिन दोस्तों उसमें क्या ऐसे मिलाया जाता है ये हम लोग को पता नहीं होता है। लेकिन ज़्यादातर आयुर्वेद इसका प्रयोग करते हैं बहुत सारी बीमारी में। और यहाँ तक दोस्तों कि आप मार्केट में जाएंगे, पंसारी की दुकान में जाएंगे तो इसका ये सूखा हुआ पाउडर मिल जाएगा।
या सूखा हुआ इसका पूरा झाड़ मिल जाएगा पंचांग के साथ। तो दोस्तों आपको इसको स्टोर कर लेना है। दोस्तों सबसे पहले फ़ायदे की बात अगर करते हैं, किसी को बार बार दस्त आने की प्रॉब्लम होती है बार बार उल्टी आने की समस्या होती है तो उसमें आपको है, इसके इसी तरह पंचांग के साथ लाएँ और इसको पीस करके आप इसका रस आधे कप के बराबर निकाल लें और उस व्यक्ति को दिन में तीन बार उसको पिलाएँ। दोस्तों इस तरह से अगर आप करते हैं तो उसकी दस्त सही हो जाएँगे और बार बार दस्त जाने की जो समस्या होता है उसको दूर हो जाएँगे। बहुत अच्छा काम करता है दस्त में। यहाँ तक दोस्तों अगर किसी को पेचिश आ रहा है उसमें भी बहुत अच्छा काम करता है। और दोस्तों यह बिल्कुल निराप औषधि है, ऐसे कोई नुकसान ना होगा। और छोटे बच्चे को भी आप इसको प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन उसका कम मात्रा में प्रयोग कर सकते हैं, चाहे बूढ़े हो बच्चे, हर किसी को यह दिया जा सकता है। दोस्तों दूधी घास का और भी फ़ायदे हैं, जैसे किसी के चेहरे पे पिंपल्स, एक्ने, फोड़े फुंसी सब निकल आते हैं या झाइयाँ हो जाता है, तो दोस्तों आप इसका दूध का प्रयोग कर सकते हैं। दूधी घास का जो कहीं से तोड़ेंगे तो इसमें दूध निकलता है। दोस्तों वही दूध का आपको प्रयोग करना है। आप तोड़ तोड़ करके इकट्ठा कर लीजिए और इसके बाद उसको चेहरे पे जहाँ भी झाइयाँ, पिंपल, एक्ने जैसी हैं तो वहाँ पर आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। दोस्तों यकीन मानिए बहुत अच्छा काम करता है। जैसे कि दोस्तों मौसम चेंज होता है, जैसे बरसात अभी जैसे चल रहा है, मौसम चेंज हो रहा है, गर्मी कभी ठंडी, उसमें वायरल इन्फेक्शन बहुत ज़्यादा हो जाता है, चाहे बड़े हो या छोटे, सब पे ये वायरल इन्फेक्शन होता है, जिसके वजह से बहुत परेशानी होता है। तो दोस्तों उसमें भी दूधी घास का प्रयोग कर सकते हैं। आपको जैसे मैंने पहले बताया था, इसका पाउडर तैयार कर लें या फिर इसका पाउडर ले आएँ और एक चम्मच लें पाउडर और उसमें थोड़ा सा शहद मिला करके जिस व्यक्ति को वायरल इन्फेक्शन हो गया है या सर्दी जुकाम हो गया है, आपको उसको उसको चटाएँ। दिन में तीन बार उसका प्रयोग करना है। तो दोस्तों उसको जो वायरल जो इन्फेक्शन होता है, चाहे मौसम के वजह से या किसी भी वजह से, तो वो चीज़ उस सही हो जाता है और आपका जैसे सर्दी जुकाम जैसी बीमारी से आपको दूर रखता है। दोस्तों अगर किसी के जैसे बच्चे के पेट में कीड़े पड़ जाते हैं, कीड़े हो जाते हैं, चाहे बड़े को भी कभी-कभी हो जाता है, तो दोस्तों उसके लिए भी बहुत अच्छा इसका प्रयोग है। आप इसके लिए क्या करें, इसके रस निकाल करके और उसमें थोड़ा सा काली मिर्च मिला करके बच्चे को एक दो चम्मच करके उसको पिलाएं, सुबह शाम पिलाएं। इस तरह से अगर करते हैं, जैसे बड़े लोग हैं उसको दो चम्मच पिलाएं, इस तरह से अगर इसको पिलाते हैं तो पेट में जो कीड़े हैं वो मल के द्वारा बाहर हो जाता है और पेट में कीड़े नहीं होते हैं। उसमें भी बहुत अच्छा इसका गुण है दोस्तों और बेनिफिट्स है।
दोस्तों, अगले फ़ायदे की बात करते हैं, जैसे गंजापन और समय बाल सफ़ेद हो जाना, तो उसके लिए आप क्या करते हैं, करना है आपको यह जो देख रहे हैं दूधी घास, इसका स्वरस और कनेर का रस, पत्ते का रस, दोनों को बराबर मात्रा में मिला करके अपने गंजे सर पे उसको घिसना है। जी हाँ दोस्तों, घिसना है, मालिश करना है जहाँ पे गंजा हो गया। तो उससे क्या होगा, धीरे धीरे आपके बाल भी काले होंगे और साथ साथ गंजे सर पे बाल निकलने भी निकलने के भी चांस बढ़ जाता है। तो दोस्तों, बाल के लिए भी बहुत अच्छा है। बच्चे को अगर पेचिश हो गया है उसमें भी बहुत अच्छा काम करता है, या किसी को जलोदर हो गया है, जलोदर भी होता है दोस्तों, उसमें भी इसका प्रयोग बहुत अच्छे से होते हैं। इसके रस को निकाल करके और उसको सेवन कराएं दिन में तीन बार, उससे भी फ़ायदा होता है। साथ साथ दोस्तों, किसी व्यक्ति को हकलाहट हो रहा है, जी हाँ दोस्तों, बोलने में सही से तुतलाता है या सही से बोल नहीं पाता है, तो इसके जड़ को पान के साथ उसको खिलाएं, उसको चूसें, तो दोस्तों उसमें भी बहुत अच्छा फ़ायदा होता है, लेकिन लंबे टाइम तक करना होगा। दोस्तों इसके साथ साथ जैसे माता बहनों में जैसे दूध की कमी हो जाता है, बच्चे के लिए दूध जो कमी हो जाता है स्तनपान कराने में, तो दोस्तों उनके लिए भी बहुत अच्छा है। इसका क्या करें, आप दो से तीन चम्मच इसका रस निकाल करके और पानी मिला करके उस महिलाएं उसका अगर सेवन करते हैं तो बच जो दूध स्तनपान है वो दूध की जो कमी हो जाता है उसको यह पूरा करता है। साथ साथ दोस्तों, अगर माता बहना में जैसे लिकोरिया की समस्या हो जाती है या पुरुष में धातु रोग की समस्या हो जाता है, नपुंसकता की समस्या हो जाता है, शीघ्र पतन की समस्या हो जाता है, उनके लिए भी बहुत अच्छा है। उनके लिए क्या करना है दोस्तों, इसके जो देख रहे हैं आप इस इस तरह से ले आइए, झाड़ी के साथ इसको उखाड़ करके ले आइए जड़ के साथ, और इसको अच्छी तरह सुखा करके इसका पाउडर बना लीजिए। इसके बाद उसमें जितनी मात्रा में यह पाउडर होगा उतनी मात्रा में आप इसमें मिश्री मिक्स करिए। मिश्री मिक्स करने के बाद अब दो चम्मच होगा या उसको उसका सेवन करें और एक गिलास गुनगुने दूध के साथ। अगर आप ऐसा कंटिन्यू पंद्रह दिन तक करेंगे तो माता बहनों में जो लिकोरिया की समस्या होती है, सफ़ेद पानी की समस्या होती है या कमजोरी की समस्या होती है, उसको यह सही करता है। और साथ साथ पुरुष में जो धातु समस्या होता है, शीघ्र पतन की समस्या होता है या कमजोरी होता है, उसको यह दूर करता है। दोस्तों बहुत ही बेहतरीन है, बिल्कुल नेचुरल है। आप इसका प्रयोग करें, आपको कोई नुकसान नहीं होगा। और जहाँ तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आज हमने बताया आपको दूधी घास के कुछ फ़ायदे के बारे में। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आज की जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो इसको लाइक ज़रूर कर देना दोस्तों। लाइक करने से मेरा मोटिवेशन अप होता है, जिसकी वजह से आपके लिए हम ऐसे ही वीडियो लाते रहते हैं। न आप लोग दोस्तों स्वस्थ रहें, मस्त रहें। नमस्कार दोस्तों।